नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Disha agriculture academy पर, क्योंकि Disha Agriculture Academy एकमात्र चैनल जो BSc AG semester exam की तैयारी में जी तोड़ के लगा है और काफ़ी स्टूडेंट के लगातार कमेंट्स आने के बाद में हम इस स्थिति में पहुंच चुके हैं कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस आपको दे पाएँ। इसके लिए आप सभी का सपोर्ट चाहिए। गाइज, लगातार आपको क्लास दे रहे हैं। कल हमने आपसे वादा किया था कि छः क्लासेस आपको देंगे AGRICULTURE HERITAGE की। I hope ये पांचवी क्लास है, तो एक क्लास और आपको मिलने वाली है। तो सो गाइस, सभी लोग इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा देख लेना और फटाफट के अंदाज में देख लेना वीडियो की स्पीड बढ़ा करके, क्योंकि आज ही एग्जाम होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आपने Disha Agriculture Academy से तैयारी की है तो आपको परीक्षा में हमारे हिसाब से दिक्कत होगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर सेलेक्टेड कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले हो सके जितना सभी लोग वीडियो को शेयर कर दो, जितना हो सके उतना शेयर कर दो यार। इससे क्या होगा कि आपके दोस्त, आपके साथी, आपके भाई भी इस क्लास को ज्वाइन करेंगे और अपनी परीक्षा में एक, एक अच्छा स्कोर प्राप्त कर पाएंगे। तो काफ़ी अच्छी क्लास रहने वाली। सो गाइज, देर न करते हुए क्लास को शेयर कर दो ताकि आपके दोस्त भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, पढ़ते हैं क्वेश्चंस को। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर के महानिदेशक कौन थे? ठीक है, बात की जाए आईसीआर की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ठीक है, और आईसीआर के प्रथम डीजी कौन थे? Doctor B P Pal. जो डॉक्टर बी पी पाल थे आईसीआर के प्रथम महानिदेशक यानी डीजी माने जाते हैं, जबकि एम एस स्वामीनाथन भारत में हरित क्रांति के पिता कहे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, भारत को कितने एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स में बांटा गया? मतलब भारत कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है? बात कर रहा है भारत की। अगर बात करते हैं भारत की तो भारत को तो बांटा गया पंद्रह में। बात करें कि उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया तो उत्तर प्रदेश को गाइस बांटा गया नौ में। अच्छा, भारत को पंद्रह जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है और उत्तर प्रदेश को नौ जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। और बात की जाए कि भारत में कितने एग्रो इकोलॉजी जोन है बच्चों, क्या एग्रो इकोलॉजी जोन कितने हैं? एग्रो इकोलॉजी, इको से बन गया इंक, इंक से बना इक्कीस। मतलब भारत में जो एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स की बात है पंद्रह है, यूपी में नौ है। लेकिन जब शब्द आ जाए एग्रो इकोलॉजी, जब ये शब्द आए तो इको से बन गया इक्कीस, ये भारत में होते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारतीय संसद के द्वारा कीटनाशी एक्ट यानी इंसेक्टिसाइड जो एक्ट है वो कब पारित किया गया था? क्या प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा जो कीटनाशी एक्ट है वो किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ छप्पन।
काफ़ी अच्छा ये प्रश्न है। तो उन्नीस सौ अड़सठ में इंसेक्टिसाइड एक्ट जो है ये कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ में। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर ए के साथ में उनका यहाँ पे उत्तर बिल्कुल करेक्ट और शानदार उत्तर माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जाने से पहले सभी लोग यार वीडियो को लाइक कर दो, नए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो प्लीज़ आप शेयर जरूर कर दें। बार बार कह रहा हूँ, आप समझ सकते हो। कल शाम को क्लास दी, सुबह पाँच बजे क्लास दी, इसके बाद फिर क्लास सात बजे दी, फिर नौ बजे क्लास दी, फिर फिर हमने क्लास दी। अब देखो आपके बीच में पुनः फिर क्लास दे रहे हैं, तो छः से सात क्लासेस आपको मिल गई, इससे ज़्यादा क्या चाहिए यार बताओ। सभी लाइक शेयर करने में कंजूसी कतई ना करें, ठीक है ना। धान की फसल में जिंक की कमी के कारण कौन सा रोग उत्पन्न होता है? बात करें अरगट बीमारी किसमें लगती है, तो अरगट बीमारी लगती बाजरा में लगती, कवक के द्वारा, क्लेविसेप्स फ्यूजीफॉर्मिट। झुलसा रोग आलू, टमाटर, बैंगन आदि में लग जाता है, ठीक है ना। स्मट की बात करें, स्मट ये गेहूं में लगता है, जैसे लूज स्मट ऑफ व्हीट। और खैरा बीमारी का संबंध गेहूं से है। यह बीमारी किस जिंक तत्व की कमी से होती है और जो तराई मृदाएं होती हैं वहाँ पर जो है ज़्यादा देखने को मिलती है। जो खैरा बीमारी है ये तराई मृदाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है। जो तराई मृदाएं होती हैं वहाँ पे जिंक की कमी पाई जाती है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Question number next, vitamin B बारह का मुख्य अवयव है, ऐसा विटामिन बी बारह। विटामिन बी बारह का जो रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन क्या होता है? विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन ये होता है इसका रासायनिक नाम। कोबाला से बना कोबाल्ट, तो कोबाल्ट धातु किस विटामिन में पाई जाती है? विटामिन बी बारह में मुख्य धातु है कोबाल्ट है। सही उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में। नेक्स्ट, दलहनी फसलों में बीज उपचार करते हैं, मतलब जो दलहनी क्रॉप्स हैं उसमें बीज बीज उपचार किसके द्वारा करते हैं? राइजोबियम के द्वारा करते हैं। ऐसी फसलें जो दलहनी है, दलहन वर्ग में आती हैं, उसमें राइजोबियम जीवाणु भाग लेता है। वायुमंडलीय नाइट्रोजन उपस्थित है जो सेवेंटी एट परसेंट। वायुमंडल में नाइट्रोजन कितने परसेंट पाई जाती है? Seventy eight percent. उसी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण का जो काम करता है वो राइजोबियम बैक्टीरिया करता है। अच्छा, बात की जाए एजोस्पाइरिलम, एजोटाबैक्टर या फास्फोबैक्टीरिया, तो देखो काफ़ी अच्छा ये प्रश्न है, एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है। को जो एजोस्पाइरिलम इसका प्रयोग करते हैं मुख्य रूप से ज्वार और बाजरा में, ठीक है ना, ज्वार बाजरा में इसका करते हैं। गन्ना हुआ, गेहूं हुआ, गन्ना, गेहूं, धान, इन क्रॉप्स में करते हैं एजोटाबैक्टर का यूज। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मृदा कटाव नहीं होता है। ऐसी भूमियाँ जो सोड कल्चर टाइप की भूमि है, बोले तो ऐसी भूमि जहाँ पर क्रॉप के साथ साथ में खरपतवार उगने दिए जाते हैं, अर्थात खरपतवारों का हटाया नहीं जाता है, क्योंकि ये मृदा कटाव को रोक करके चलती हैं, मृदा कणों को बांध करके चलती हैं। तो जो सोड कल्चर की कंडीशंस वाले इलाके हैं जहाँ पे सोड कल्चर को अपनाया जाता है, वहाँ पर मृदा कटाव नहीं होता है। यूरिया में नाइट्रोजन की बात की जाए तो कितने परसेंट होती है? फोर्टी सिक्स परसेंट यूरिया में नाइट्रोजन होती है। यूरिया एक कार्बनिक उर्वरक है, कार्बनधारी उर्वरक होता है। और यूरिया की प्रकृति कैसी होती है? अगर भूमि में प्रयोग करें तो अम्लीय होती है। बनाने वाले व्यक्ति की बात करें तो होलर सन की बात करें तो आप जान भी सकते हो। यूरिया कार्बनिक उर्वरक है और चीपेस्ट सोर्स होता है नाइट्रोजन का, ये अच्छी खासी मात्रा में मिल जाता है। भारतीय बीज अधिनियम मतलब इंसेक्ट इंडियन सीड एक्ट, जो इंडियन सीड एक्ट वो कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। जबकि एनएससी की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ तिरसठ में। एनएससी की स्थापना कब हुई थी भाई? उन्नीस सौ तिरसठ में। और जो भारतीय बीज अधिनियम यानी इंडियन सीड एक्ट है ये उन्नीस सौ उनहत्तर को लागू किया गया था। तो काफ़ी अच्छा ये प्रश्न है, इसे देख लें आप लोग। मोज़ेक रोग किसके द्वारा फैलता है? तो विषाणु के द्वारा फैलता है मोज़ेक रोग। मोज़ेक रोग किसके द्वारा फैलता है? विषाणु के द्वारा। सोयाबीन में तेल की मात्रा होती है कितने परसेंट होती है? बयालीस परसेंट तो होती है प्रोटीन, और तेल की मात्रा सोयाबीन में होती है तेल, तेल से बना बीस परसेंट। तो सोयाबीन में तेल की मात्रा बीस परसेंट और प्रोटीन चालीस से बयालीस परसेंट होती है। तो ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है एग्जाम के हिसाब से, याद कर लेना आप लोग। गेहूं में एक बीमारी जिसका नाम है करनाल बंट। गेहूं में एक बीमारी है जिसका नाम है करनाल बंट। यह बीमारी नियोवासिया इंडिका, यह बीमारी जो है नियोवासिया इंडिका, यह बीमारी नियोवासिया इंडिका नामक फफूंद यानी कवक के द्वारा होती है। सबसे पहले यह बीमारी करनाल में खोजी गई थी। सबसे पहले यह बीमारी करनाल में खोजी गई थी। खोजने वाले व्यक्ति का नाम था मित्रा। और जब यह बीमारी खेत में हो जाती है तो सड़ी मछली जैसी गंध आती है, यानी ट्राईमेथाइल एमीन। ट्राईमेथाइल एमीन के कारण सड़ी मछली जैसी गंध आती है। इसी रोग को जो है गेहूं के करनाल बंट रोग को गेहूं का कैंसर रोग भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बैरोमीटर से क्या मापते हैं गाइज? तो वायुमंडलीय दाब किससे मापते हैं? बैरोमीटर से। जो वायु का वेग है, जो विंड का वेलोसिटी है, वो मापते हैं एनीमोमीटर से। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष आठ मार्च को मनाया जाता है और विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। विश्व एक दिवस योग दिवस, योगा डे मनाते हैं इक्कीस जून को और पृथ्वी दिवस मनाते हैं बाईस अप्रैल को। विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं सात अप्रैल को। क्यों? क्योंकि सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित माना जाता है। तो काफ़ी अच्छे प्रश्न है, इन्हें याद कर लेना आप।
विश्व वानिकी दिवस कब मनाते हैं? इक्कीस मार्च को मनाते हैं गाइस। विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च को। खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाते हैं। मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर, मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर। ध्यान ऐसा खेल खेल गया कि सबके ध्यान में ध्यान रह गया। काफ़ी अच्छी बातें हैं ये। किसान दिवस कब मनाते हैं गाइज? तो तेईस दिसंबर को मनाते हैं किसान दिवस। चौधरी चरण सिंह की यादगार में मनाते हैं चौधरी चरण की याद किसान दिवस, ठीक है ना। किसान घाट का संबंध किससे है? किसान घाट वो भी चौधरी चरण सिंह से। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र जो है फर्स्ट केवी के केंद्र, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई थी गाइज। कहाँ पे हुई थी? तो पुदुचेरी में। कहाँ पे हुई थी? पुडुचेरी में। जो पौंडीचेरी है, जो पौंडीचेरी है, यहाँ पर पहला कृषि विज्ञान केंद्र देश का खोला गया था। बात की जाए उन्नीस सौ साठ की, तो उन्नीस सौ साठ में भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय यानी फर्स्ट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है ये खोली गई थी, जिसका नाम था G B P U A T, Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology. और प्रारंभ में इसका नाम क्या था? Uttar Pradesh agriculture, Uttar Pradesh agriculture university, मतलब U P A U. Move on करते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र पौंडीचेरी, सही है, काफी अच्छा प्रश्न है। कोयम्बटूर में क्या स्थित है? एस बी आई मतलब शुगर कैन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट, ये कोयम्बटूर में स्थित है। और बात की जाए एन एस आई और आई I P R, ये दोनों संस्थान कहाँ पे हैं? ये है कानपुर में। पंतनगर में अपने जी बी पी यू टी मतलब Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology ये स्थित है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। गन्ने की लाल सड़न बीमारी का कारक है, मतलब कॉजल ऑर्गेनिज्म आप बताना, कॉजल ऑर्गेनिज्म बताना गन्ने की रेड रॉट बीमारी का। बीज में उपस्थित है, मिट्टी में, जलवायु में, उपरोक्त सभी में। तो बीज बुवाई यानी बीज सामग्री में उपस्थित है, इसलिए गन्ने की बुवाई का ऊपरी एक बटा तीन भाग लेते हैं। इसमें ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है और ये आसानी से जमाव कर जाता है। बीज को बोने से पहले एगलाल व एरिटान से उपचारित करके बोना चाहिए, तो फिर गन्ने की लाल सड़न बीमारी लगने के चांस ना के बराबर रहते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गेहूँ। गेहूँ सर्वाधिक क्षेत्रफल पर उगाया जाता है उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गेहूँ उगाया जाता है, जबकि उत्पादकता की बात करेगा, जबकि उत्पादकता की बात करेगा तो पंजाब यहाँ पे राइट उत्तर माना जाएगा। सौ परसेंट सिंचित राज्य की बात करें कि सिंचाई सौ परसेंट सिंचित राज्य है तो वो भी पंजाब है। पांच नदियों की भूमि भी बोलते हैं पंजाब को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आंध्र प्रदेश में फलों की खेती सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा फल कहाँ पे होते हैं? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से खरीफ मौसम का खरपतवार है फ्लेरिस माने जिसको गेहूं का मामा बोलते हैं, रबी का है ये। एबिना सटाइवा जंगली जई में भी लगता है ये, तो ये भी रबी का है। और बथुआ, बथुआ भी रबी का है, लेकिन जो इकाइनोक्लोआ कोलोनम है ये धान का है और ये खरीफ सीजन का वीड माना जाता है। राइट उत्तर जाएगा option number D. Question number nine, प्रयोगशाला से खेत तक बोले तो लैब टू लैंड उन्नीस सौ उन्यासी में यह जो प्रोग्राम है आई सी ए आर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो राइट उत्तर जाएगा आई सी ए आर, यानी option number C will be right answer है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्षारीय भूमि के सुधार के लिए प्रयोग करते हैं। ऐसी भूमियाँ जिसका पीएच मान हमेशा क्या होता है, सात से अधिक हो, सोडियम की मात्रा पंद्रह परसेंट से अधिक हो, और क्षारीय भूमि जो है उत्तर प्रदेश में ज़्यादा पाई जाती हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। तो इनके सुधार के लिए अपन लोग जिप्सम, पायराइट, कैल्शियम उपरोक्त सभी का यूज कर देंगे तो यहाँ पे जो है क्षारीय मृदा का सुधार हो जाता है। नेक्स्ट, पर्णी छिड़काव के लिए सबसे उपयुक्त उर्वरक है। ऐसा उर्वरक जो फोलियर स्प्रे के रूप में अच्छा माना जाता है उसको बोलते हैं पर्णी छिड़काव। तो यूरिया पर्णी छिड़काव के लिए बेस्ट है। यूरिया में 46% नाइट्रोजन है। डीएपी में दो तत्व होते हैं, 18% होती है नाइट्रोजन और 46% होता है पी टू ओ फाइव, ये होता है डीएपी में, ठीक है। अमोनियम सल्फेट में दो, दो चीज़ें होती हैं, अ, मतलब 20% हो यहाँ पे, बीस पॉइंट पाँच परसेंट होती है नाइट्रोजन और सल्फर, अमोनियम सल्फेट मतलब सल्फर है, मतलब यहाँ पे 24% पाई जाती है मात्रा सल्फर की। काफ़ी अच्छा ये प्रश्न है। सिंगल सुपर फास्फेट 12% यहाँ पे रहेगा सल्फर 12%, और, और जो पी टू ओ फाइव है वो 16% पाया जाएगा पी टू ओ फाइव। तो ये थे टॉप टेन क्वेश्चंस। I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आया तो वीडियो कर देना लाइक, नए अपने चैनल को करना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।